डाउटनेंट पर किजिए अपने सारे गौवन्मेंट एक्जाम सी त्यारी, सीखे नियू टिप्स रिक्स और सफाया करें अपने सारे मैच्जाओट्स का, डाउलोड किजिए डाउटन आप भी या फिर वाट्साप किजिए अपने डाउट्स 8400400 पर बारा माइनस रूट एक सो चालीस माइनस एक बटे रूट आठ माइनस रूट साट माइनस दो बटे निकालना है तो देखे यहां पर यह जो रूट लगा हुआ है यह पूरी वैल्यू पर लगा हुआ है तो देखे हम इसका माईं गयाद करते हैं तो देखे, यहां पे हमें तीन अलग-अलग संख्या में कहे दूँ यहां पे भिन्द के फॉर्म पे दे रक्की हैं और इसको हमको solve करना है, और निकालना है तो देखे, यहां पे मैं कहता हूँ, कि अगर मैं पहली value को देखता हूँ तो पहली value में ये 12 है और ये 140 है इस 140 को मैं क्या लिख सकता हूँ 4.35 लिख सकता हूँ इसी प्रकार अगर मैं ये 60 को अगर break कर दूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ 15.4 अगर मैं ये 84 को देखूँ इसको मैं क्या लिख सकता हूँ बताओ 21 गुणे 4 मैं ऐसी कुछ value लूँगा इसको ऐसा break करूँगा ताकि मैं तीनों ही संख्याओं से ये जो value समान value को बाहर निकाल सकूँ तो देखे यहां से ये क्या जाएगा मेरा 1 बटे root 12 minus root 140 को मैं लिख लेता हूँ 35 गुणे 4 ठीक है और ये minus 1 बटे ये कितना है root 8 minus root 60 तो root 60 को मैं 15 गुणे 4 लिख लेता हूँ ठीक है मुझे 4 के गुणेज में लिखनी है ये value ये याद रखिएगा ताकि हम इसको बाहर निकाल के आसानी से solve कर सकें यहाँ पर हो सकता है कि गुणेज आपको ये value ऐसी दे रखिए हो कि सबसे 2 का गुणेज बाहर आता ठीक है तो वो भी हम देखते प्रस्निक अनुसार हम ये value देखेंगे तो ये कितना जाएगा 10 plus root 84 है तो ये कितना जाएगा 21 गुणे 4 ठीक है अब यहाँ से मैं आपसे कहता हूँ कि ये values जो दी गई है इसको और मैं सरल अगर कर लूँ तो ये कितना जाएगा मेरा देखो एक बटे root 12 minus देखो 4 को मैं बाहर निकाल सकता हूँ ठीक है तो ये कितना जाता 2 root 35 ठीक है इसी प्रकार इसमें माइनस करूँगा तो ये कितना जाएगा root 8 minus 2 root 15 और ये तीसरा टम तो ये तीसरा टम मेरा यहाँ पर कितना दिया हुआ है 2 बटे देखो root 10 plus 2 root 21 आ जाएगा ठीक है ये आ गया अब देखे इसको मैं solve करते तो देखो ये कितना आ जाएगा अब मैं यहाँ पर बनाना क्या चाह रहा हूँ देखो मैं यहाँ पर 12 minus 2 root 35 है तो अगर मैं आपसे ये कहूँ कि a minus b का whole square मैं देखता हूँ तो ये क्या होता है a square plus b square minus 2ab ठीक है और a plus b का whole square अगर देखता हूँ तो ये क्या होता है a square plus b square plus 2ab मैं चाहता हूँ कि इस तरीके की कुछ form में बदल जाए ताकि मेरा simplification जो सरलीकरन है वो आसान हो जाए तो देखे यहाँ से ये क्या जाएगा एक बटे ये मेरा क्या है 12 है तो इसको अगर मैं ये लिख लेता root 7 का square plus root 5 का square और ये minus sign है यनि कि ये minus क्या रहा होगा minus 2 गुणे root 7 root 5 देखो क्या वही चीज़ फॉलो हो रही है तो मैं कह सकता हूँ इसको मैं यही तो लिखता root तो ये हाँ से ये क्या हो जाता root 7 का square तो देखें ये root तो यहाँ पे रहेगा नहीं अब यहाँ पे ये आ जाएगा 12 minus 2 root 35 तो यही तो लिखा हुआ है तो देखें मैं यहाँ से लिख सकता हूँ यानि कि ये क्या है मेरा root 7 का वर्ग minus root 5 का वर्ग ठीक है और ये इसमें पूरे के power में क्या लगा हुआ है root लगा हुआ है इसी तरीके से दूसरे वाले में भी क्या होगा तो यह आ जाएगा 1ह पटे root 5 का वर्ग minus root 3 का वर्ग ठीक है और इसके पूरे में root लगा हुआ है इसी प्रकार तीसरे वाले में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे बीच में क्या है plus है ठीक है यहाँ पे प्लस था तो यहाँ से मैं कह सकता हूं यहाँ पे a प्लस b का whole square वालो हो रहा है चेक भी करते हैं तो यहाँ से क्या आजाएगा root 5 plus root 5 root 7 plus root 3 का cycle होता तो यह क्या आजाता 7 प्लस 3 और 7 गुण 3 एक किस तो यहां से मैं कह लेता कि रूट 7 का वर्ग प्लस रूट 3 का वर्ग है ठीक है और इस पे पूरे में रूट लगा हुआ है ठीक है तो इसको बस मैं अब यहां से solve कर लूँगा तो देखो यह कितना आ जाएगा यहां पर वर्ग भी लगा हुआ है और रूट भी लगा हुआ है यानि कि यह cancel out हो जाएंगे तो यह आ जाएगा एक बटे रूट 7 माइनस रूट 5 माइनस एक बटे रूट 5 माइनस रूट 3 माइनस दो बटे रूट 7 प्लस रूट 3 ठीक है अब देखे यहां पर इस value को मैं एक बार फिर से लिख लेता हूँ देखे तो यह कितना है एक बटे रूट 7 माइनस रूट 5 माइनस एक बटे रूट 5 माइनस रूट 3 माइनस दो बटे रूट 7 प्लस रूट 3 तो देखे यहां से मुझे देखने से पता चल रहा है कि अगर इसका मैं rationalization कर दूँ या सायूगमी करण कर दूँ तो इसको मुझे हल करना आसान हो जाएगा तो देखे सायूगमी करण मैं कर देता हूँ इसी को हम rationalization भी बोलते हैं ठीक है तो देखे यहां से मैं इसको अगर सायूगमी करण करूँगा तो मुझे पता है कि यह क्या है अगर negative में है minus sign है तो जो मैं गुणा करूँगा जिस value से वो क्या होगा plus होगा उनके बीच का sign तो यहां से मैं लिखता हूँ एक बटे root 7 minus root 5 गुणे root 7 plus root 5 बटे root 7 plus root 5 ठीक है इसी प्रकार दूसरी value के साथ तो यह कितना जाएगा एक बटे root 5 minus root 3 गुणे root 5 plus root 3 बटे root 5 plus root 3 minus 2 बटे root 7 plus root 3 है तो यह plus है तो यहां minus से गुणा होगा तो यह क्या आएगा root 7 minus root 3 बटे root 7 minus root 3 देखे यहाँ पे मैं गोड़ा करता हूँ तो यहाँ पे मुझे देखने पे बता चल रहा है कि यह कैसा बन रहा है A minus B गोड़े A plus B का कुछ scene बन रहा है तो यहाँ से मैं लिख देखता हूँ कि A minus B गोड़े A plus B बराबर क्या होता है A square minus B square बस इसी सर्फसमिका का यूज करेंगे हम है न तो देखे यहाँ से हम कह सकते हैं कि यह कितना आजाएगा root 7 plus root 5 बटे यहाँ root 7 का square minus root 5 का square होगा यानि कि 7 minus 5 आजाएगा 7 minus 5 यानि कि मैं लिखूँँगा 2 इसी प्रकार दूसरे में देखते हैं तो ये कितना आजाएगा root 5 plus root 3 बटे 5 का square 5 का भर्ग minus 3 का root 5 का भर्ग तो root 5 का भर्ग कितना होगा 5 और root 3 का भर्ग होगा 3 यानि कि 5 minus 3 करूँगा मैं इसी तरह तीसरे में देखते हैं कितना जाएगा दो गुणे root 7 minus root 3 बटे ये कितना हो जाएगा, root 7 कवर का जाएगा 7 और root 3 कवर कितना जाएगा, 3, देखे, बस इसको मैंने यहां से solve किया, तो यह कितना जाएगा, root 7 plus root 5, अब देखो, यहाँ पे बटे में 2 है और यहाँ पे भी root 5 plus root 3 बटे 2 आ जाएगा और यहां से अगर मैं देखोंगों तो यह कितना आ जाएगा रूट 7 minus root 3 बटे 7 minus 3 यहने 4 आ गया और यहां पर 2 है ठीक है तो 2 और यह है 4 बस इसको यहां से मैं कट कर दूँ तो यह कितना आ जाएगा बताओ 4 को 2 से कट कर दिया तो यह आ गया 2 यानि कि मैं 1 बटे 2 अब यहां से बाहर ले सकता हूँ और इसको मैं solve कर लेता हूँ तो यह कितना आएगा root 7 plus root 5 minus root 5 minus root 3 minus root 7 और यह minus minus क्या हो जाएगा plus हो जाएगा और यह आ जाएगा root 3 तो देखे बस यहां पर मैं देखता हूँ कि कौन कॉनसी value जोड़ रही है और कौनसी घट रही है तो यह आ जाएगा root 7 plus में है एक बार और एक बार minus में है इसी तरह root 5 plus में है root 5 minus में root 3 भी minus में है एक बार और एक बार plus में है यानि कि सारी वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई, अब जीरो में एक बटे दुखा गुणा भी करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आ गई नहीं मेरा आंसर इसका क्या आ गया, जीरो, सो कौन सा ओप्शन सही है मेरा, ओप्शन नमबर A मेरा यहाँ पे सही उत्तर है, थैंक यू डाउटनेंट पे कीजिए अपने सारे गाउर्मेडटे इकजाम की त्यारी, सीखे नीघगे लिए करेंड़ आपको, सारे मेरा अपप्शन चार्प, और वाइनन नमबरा या फिर वाट्साप कीजिए अपने डायौट सारे इसमत उपनी गौउर्मेड एक्साइप, पर